Welcome to our channel KV360। ये है क्लास सेकंड की हिंदी की बुक सारंगी और इसमें आज हम पढ़ेंगे इसका सत्रहवां पार्ट जो कि है बरसात और मेंढक। इस कहानी को पढ़ेंगे, उसके बाद इसके प्रश्नोत्तर को करेंगे, इसमें जो भी एक्सरसाइज है उसको करेंगे। तो चलिए सबसे पहले इसको पढ़ लेते हैं और समझ लेते हैं ये कहानी है क्या और किसके बारे में है। तो जैसा कि हमें लग रहा है इसमें दिखा लिखा हुआ है बरसात और मेंढक, तो ये कहानी बरसात और मेंढक के बारे में हो सकती है, लेकिन एक्चुअल में क्या है वो हमें पढ़ने के बाद ही पता चलेगा। तो चलिए पढ़ते हैं, समझते हैं। सोमारू और कमली जंगल घूमने गए। लौटते समय उन्हें जोर की भूख लगी। तो दो बच्चे हैं, एक सोमारू है और एक कमली है। ये सोमारू है और एक कमली, दोनों घूमने गए और उन्हें भूख लग गई। उन्हें एक गाय दिखी। कमली ने गाय से कहा, जरा सा दूध दे दो तो भूख मिटे। गाय बोली, मेरे खाने को घास ही नहीं है, मुझे हरी हरी घास खिलाओ तो मैं दूध दूँ। तो जब इनको भूख लगी तो सामने इनको ये जो गाय दिख रही थी, गाय गाय से बोले, गाय गाय थोड़ा सा हमें दूध दे दो जिससे कि हमें क्या हो जाए, हमारा जो भूख लगी है उससे हमें छुटकारा मिल जाए, हमारा पेट भर जाए। तो गाय बोलती है कि मैं भी भूखी हूँ और मुझे हरी हरी घास मिल जाए तो मैं तुम्हें दूध दे दूँगी। फिर क्या होता है, कमली और सोमारू चले घास लाने, पर घास तो सूख कर पीली हो गई थी। घास ने कहा, मुझे पानी दे दो तो मैं खाने लायक बनूँ। अब घास क्या होता है, घास घास को गाय खाती है तभी दूध देती है, लेकिन घास कैसी हो रही थी, पीली हो रही थी। क्यों? क्योंकि उसको पानी नहीं मिला था। क्योंकि घास में जब पानी लगाया जाता है, किसी भी फसल में पानी लगाया जाता है तो वो हरी हरी हो जाती है। तो घास ने कहा, मुझे अगर पहले पानी दे दो तो मैं हरी हो जाऊंगी और फिर मुझे मैं खाने लायक हो जाऊंगी। फिर कमल कमली और सोमारू चले पानी लाने, पर नदी तो सूखी पड़ी हुई थी। नदी ने कहा, बरसात हो तो मुझे पानी मिले। अब नदी पानी कहाँ से मिलता है? पानी हमें नदी से मिलता है और नदी जो थी सूखी हुई थी, वहाँ पर पानी था ही नहीं। तो वहाँ पर जो बरसात ना होने के कारण नदी सूखी हुई थी। तो नदी ने सोमारू और कमली से कहा कि अगर बरसात हो जाए तो मैं मैं फिर से भर जाऊँ, मुझ में फिर से पानी आ जाए। तो इसके लिए क्या होगा, बरसात होनी पड़ेगी। और बरसात कैसे होती है? जब बादल आते हैं, पानी बरसता है। फिर दोनों कमली और सोमारू कहाँ चल दिए? बादलों के पास। कमलू कमली और सोमारू चले बादल लाने, पर बादल तो बिने बिन बरसे टंगे थे। बादल बोले, मेढक टर टर बोले तो हम बरसें। तो जो ये बादल दिख रहे हैं, ये काले काले बादल टंगे हुए थे और वो बोल रहे थे कि जो मेंढक हैं, मेंढक अगर बोलते हैं टर टर तभी बारिश होती है। आप लोगों ने देखा होगा बारिश बारिश होती है तो मेंढक क्या करते हैं, मेंढक टर टर की आवाज़ निकालते हैं और फिर खूब बारिश होती है। तो ये जो बादल थे वो इंतज़ार कर रहे थे कि कब मेंढक बोलें और हम पानी बरसाएं। कमली और सोमारू चले मेंढक के पास। फिर दोनों कहाँ चल दिए? मेंढक के पास गए। मेंढक को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? फ्रॉग। मेंढक बोले, हम बाहर निकलते हैं तो बच्चे हमें पत्थर मारते हैं। दोनों बोले, जो हुआ उसके लिए माफ़ करो, अब हम अब से तुम्हें कोई पत्थर नहीं मारेगा। तो मेंढक क्यों नहीं डर डर बोलते थे? क्योंकि मेंढक जब बाहर निकलते हैं तो बच्चे उनको क्या करते हैं, पत्थर मारते हैं। तो हमें क्या करना चाहिए, उनको पत्थर नहीं मारना चाहिए, क्योंकि वो बाहर नहीं आएंगे और बाहर नहीं आएंगे तो टर टर नहीं बोलेंगे, टर टर नहीं बोलेंगे तो बारिश नहीं होगी, बारिश नहीं होगी तो जो फसलें हैं, घास है, वो हरी नहीं होगी। ठीक है, तो इसके लिए उन्होंने क्या कहा सोमारू और कमली ने कि हम आपसे माफ़ी मांगते हैं, आगे बस अगली बार से आपको कोई भी पत्थर नहीं मारेगा। ये इनसे बात कर रहे हैं, देखो ये कमली है, सोमारू है और ये मेंढक हैं। ये आपस में बातें कर रहे हैं और इनसे माफ़ी मांग रहे हैं। मेंढक मान गए और टर टर करने लगे। फिर मेंढक उनकी बात मान गए और उन उनकी बात मानकर वो टर टर करने लगे। टर टर किया, बादल आए और झूम कर बरसे, नदी में पानी बहने लगा और टर टर की आवाज़ सुनकर बादल खुश हो गए और वो बरसने लगे और पूरी नदी में क्या हो गया, पानी बरस भर गया। पानी जब नदी में भर गया तो सोमारू और सोमारू और कमली ने घास को पानी दिया, घास हरी हो गई। हरी होने के बाद उन्होंने गाय को खिला दिया। कमली और सोमारू ने नदी से पानी लाकर घास को दिया, घास हरी हो गई। दोनों घास लेकर गाय के पास गए, गाय ने घास खाकर दूध दिया। कमली और सोमारू ने दूध पीकर अपने घर की राह ली और इस तरह से गाय को खिलाने के बाद उन्होंने गाय ने उन्हें दूध दे दिया और दोनों को दोनों हंसते खोल खेलते अपने घर की तरफ चले गए। आप देख रहे हैं ये बच्चे दूध पी रहे हैं। तो इस तरह से हमें क्या करना चाहिए, किसी भी जानवर को परेशान नहीं करना चाहिए और एक दूसरे की हेल्प करनी चाहिए। ये तो हमारी कहानी का को हमने पढ़ लिया, बरसात और मेंढक। अब इसमें कुछ प्रश्न उत्तर हैं, उनको हम करेंगे बातचीत के लिए। तो बातचीत करते हैं। आपको ये कहानी कैसे लगी? हमें ये कहानी बहुत अच्छी लगी। हमें ये कहानी बहुत अच्छी लगी। अगला है मेंढक और सोमारू मेढ सॉरी मेंढक सोमारू और कमली की बात क्यों मान गए? क्या आप होते तो ये मान जाते हैं? मेंढक सोमारू और कमली की बात इसलिए मान गए क्योंकि उन्होंने उनसे माफ़ी मांगी। उन्होंने बच्चों ने उनसे माफ़ी मांगी, इसलिए वो मान गए। अगला प्रश्न है, कहानी से लिए इन वाक्यों को पढ़िए। क्या आपने कभी किसी मित्र के साथ ऐसा की, कुछ किया जिससे उन्हें चोट लगी हो या बुरा लगा हो? तो ये कुछ वाक्य हैं। मेंढक बोले, हम बाहर निकलते हैं तो बच्चे हमें पत्थर मारते हैं। दोनों बोले, जो हुआ उसके लिए माफ़ करो, अब से तुम्हें कोई पत्थर नहीं मारेगा। क्या आपने कभी ऐसा किया है अपने दोस्त के साथ? क्या आपके दोस्त ने कभी आपको बोला है?
कि आप हमें परेशान करते हो, इसलिए हम आपसे बात नहीं करेंगे, आपको ये चीज़ नहीं देंगे, आपको वो चीज़ नहीं देंगे। तो आप इस पर सोचिए, अपने दो, दोस्तों से बात कीजिए। अगर ऐसा कभी हुआ है तो उनसे क्या करना चाहिए, हमें माफ़ी मांगनी चाहिए, उनसे हमें इस तरह से बात नहीं करनी चाहिए, उन उनको परेशान नहीं करना चाहिए। फिर आगे है शब्दों का खेल। इसमें है ढ, ड, ड़ और द वाले शब्द बनाइए। फिर सभी शब्दों को ज़ोर से पढ़िए। क्या ढ, ड, ड़ और द की ध्वनियाँ सुन बोलने बोलने सुनने में अलग अलग लगती हैं? तो चलिए, ये ढ वाले शब्द बन हैं, ये ड वाले, ये ड़ वाले, ये द वाले। चलिए, मेंढक मेंढक तो लिखा हुआ है, अब इसके अलावा तो ढा वाले शब्द में हो जाएगा ढोलक ढोलक, फिर हो जाएगा ढोना, फिर हो जाएगा ढक्कन, ये हो गए। फिर डमरू, डा वाले शब्द से हो जाएंगे डमरू तो लिखा हुआ है, डमरू के बाद हम लिख सकते हैं डरना, डलिया, डब। फिर अड़ा वाले शब्द हैं, घड़ी बना हुआ है, घड़ी के बाद हम लिख सकते हैं चढ़ाई, पढ़ाई, लड़ाई, बादाम। दा वाले शब्द, एक बादाम लिखा हुआ है, उसके बाद हम लिखेंगे कदम, दाग, दादा, ये दा वाले शब्द हो गए। फिर आगे है चित्रकारी और लेखन। कमली और सुमारू ने घर जाकर क्या किया होगा, चित्र बनाइए और कहानी को आगे बढ़ाइए। तो आपको क्या करना है, बच्चों ने दूध पी लिया, उसके बाद घर पर क्या किया होगा, इस तरह आपको कुछ चित्र यहाँ पर बनाने हैं, ये आपको ड्राइंग करनी है और कहानी को यहाँ पर आगे लिखना है। घर जाकर उन्होंने जाकर उन्होंने अपनी सारी बातें अपने मम्मी पापा को बताई। उसके बाद खाना खाया। खाना खाने के बाद उन्होंने पढ़ाई की और फिर सो गए। इस तरह आप कोई भी कहानी बना सकते हैं, आगे क्या हुआ होगा तो उसको यहाँ पर लिखना है। फिर आगे है आनंदमयी कविता, इसी में एक कविता दी गई है, उठो उठो। एक कविता है उठो उठो, इसको पढ़ेंगे। तो इसको पढ़ते हैं ध्यान से। पत्ती डोली चिड़िया बोली, हुआ सवेरा उठो उठो, छाई लाली आहा निराली, मिटा अंधेरा उठो उठो। आलस त्यागो प्यारे जागो, आंखें खोलो उठो उठो, देखो झांकी भारत माँ की, जय जय बोलो उठो उठो। तो ये छोटी सी प्यारी सी कहानी कविता है जो कि सोहनलाल द्विवेदी जी एक बहुत ही प्रसिद्ध कवि हैं, उन्होंने ये कविता लिखी है। तो ये कविता किसके बारे में है कि जो बच्चे या जो भी लोग हैं उनसे उठकर बोलने लगी हैं, सवेरा हो गया, पत्तियां डोलने लगी हैं और तुम भी, आप लोग भी सारे के सारे उठ जाओ, ऐसा कहा जा रहा है। पूरी हर तरफ लाली छाई है, मतलब सुबह सूर्य निकलने वाला है और जब सूर्य निकलता है तो चारों तरफ कैसा होता है, लाल लाल से रोशनी होती है और जो अंधेरा है हर तरफ का अंधेरा चला गया है, मिट गया है। आलस त्यागो, अपना जो आलस है उसको त्याग दो और जल्दी से उठकर आंखें खोलो और उठ जाओ। देखो कितना अच्छी झांकी बनी है भारत माँ की। सारे लोग उठ जाओ और जय जय बोलो भारत माँ की और सुबह सुबह अपने काम पर जाओ। तो ये है ये कविता और ये था आज का पार्ट बरसात और मेंढक। पढ़ते रहिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.